आपको पता है, दूध की मलाई में से मक्खन निकालना कितना आसान है। पहले मुझे बहुत टफ लगता था, बहुत मुश्किल लगती थी, लेकिन कहते हैं ना धीरे धीरे इंसान सब सीख जाता है। तो शादी के बाद पहले तो मुझे नहीं आता था, उसके बाद मैंने सीख लिया। तो ये मेरी दूध की मलाई है, जिसे मैंने एक घंटे पहले फ्रिज से निकाल के रख दिया था। अब उसे मिक्सर में दो से तीन सेकंड के लिए इसे घुमाया मैंने, और ये देखिए पूरा मक्खन ऊपर आ गया और उसका पानी नीचे रह गया छाछ। तो उसको मैंने चम्मच से निकाल लिया और इसका मक्खन मट्ठा अलग कर लिया। और ये देखिए उसको भी थोड़ा दबा देंगे चम्मच से तो बाकी का भी मट्ठा आ जाएगा बाहर। अब इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला इधर उधर घुमाया चम्मच से और बाकी का भी मैंने मट्ठा निकाल लिया। अब देखिए बिना मेरा हाथ गंदा हुए, बिना हाथ में घी लगे, चिकनाई लगे, मैंने मलाई में से मक्खन निकाल लिया और मट्ठा भी बना लिया। अब इसको मैं घी बनाऊँगी। तो इसे मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे घी बनाऊँगी, जिससे कि ना तो मेरा बर्तन जलेगा और ना ही कोई प्रॉब्लम आएगी। अब बढ़िया आराम से मीडियम फ्लेम पे, लो फ्लेम पे घी मेरा धीरे धीरे पक जाएगा। तो वैसे ना <clears throat> घी जब पक जाए तो उसे ठंडा करके ही छानना चाहिए, लेकिन मेरे से इस बार गलती हो गई, मैंने ना जल्दी जल्दी में गरम घी को ही कांच की जार में छान दिया। तो अगर स्टील में छान रहे हैं तो जल्द तुरंत छान सकते हैं गरम घी को, लेकिन कांच वाले में बिल्कुल भी नहीं छानना, क्योंकि मेरा ये बर्तन जो था ना, फिर ये मेरा घी और ये बर्नी दोनों टूट के खराब हो गया। फिर ना अब उसी देखो घी बन गया, मक्खन निकल गया, मट्ठा बन गया। अब जो मट्ठा हमने बनाया था ना, उसके हम दो बढ़िया से ड्रिंक्स बनाएँगे गर्मियों के लिए, तो समर स्पेशल ड्रिंक। तो मैंने ग्लास में दो चम्मच शक्कर नॉर्मल पानी में घोल लिया, उसमें मट्ठा डाला जो हमने बनाया था, और खूब सारी आइसक्रीम तीन से चार डाल के जितना भी ठंडा पीना हो मिक्स कर लिया। और ये हमारी मीठी वाली मट्ठा की यानी मटर मिल्क की ड्रिंक रेडी हो गई। अब हम एक दूसरी बनाएँगे जो हमारे पेट के लिए बहुत अच्छी है। तो सबसे पहले दो चम्मच राई को मैंने ऐसे कूट लिया। अब दूसरी ग्लास लेंगे, उसमें ये दो चम्मच राई डालेंगे, कूटा हुआ कच्चा राई है ये, इसको बिल्कुल भी नहीं भुनना है। साथ में डालेंगे काला नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और डालेंगे अपना ये मट्ठा यानी कि छाछ। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे और डालेंगे इसमें भी बर्फ। तो हमारी ये दूसरी वाली खट्टी, थोड़ा सा राई का फ्लेवर वाली और साथ में काला नमक का टेस्ट बहुत ही अच्छी लगती है। ये पेट के कीड़ों को मारती है, मतलब राई वाला मट्ठा पीते हो ना आप तो आपके पेट के लिए बहुत अच्छा होता है। देखा आपने कितना इजी था मलाई से घी बनाना और साथ में ये दो हेल्दी वाली ड्रिंक बनाना। तो बस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट करना। Bye bye.